सो गाइज़ आप लोगों के साथ एक चीज़ शेयर करनी थी, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये मेरा bartleby का इंटरफेस है। यहाँ पे मैंने सारी जो डिटेल्स होती है अपनी स्टेप वन में वो भी सबमिट कर दी थी, अपना स्टेप टू भी मैंने कंप्लीट कर दिया था। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पे टिक लगे हुए हैं, मैंने अपनी आ, दोनों टेस्ट को क्लियर कर दिया था। जितने इन्होंने मुझे रिकमेंड किए थे स्कोर, उससे अब मेरा ज़्यादा स्कोर आ गया था एटी परसेंट से अबव। एंड आप नीचे देख सकते हैं मैंने जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है great job you pass the guideline test, और मैंने गाइडलाइन टेस्ट, टेस्ट भी यहाँ पास कर दिया था। एंड जो फिफ्थ स्टेप होता है और उसमें जो अपने डॉक्यूमेंट्स और अपना पैन और अपना जो बैंक अकाउंट होता है ये भी मैंने ऑलरेडी सबमिट कर दिया था। और लास्ट स्टेप जो होता है ये भी मैंने कंप्लीट कर दिया था, ठीक है, बैंक वाला। तो अब गाइज मैं आप लोगों के साथ ये चीज़ शेयर करना चाह रहा हूँ कि मैंने इससे कि मैंने छः के छः स्टेप कंप्लीट कर दिए थे, तो उसके बाद भी जो मुझे क्या है अभी इसका अपने सॉल्यूशंस जो क्वेश्चन के प्रोवाइड करूँगा उसका मुझे अभी तक अथॉरिटी नहीं मिली। तो मुझे क्यों इसकी अथॉरिटी नहीं मिली, तो इसका मैंने काफ़ी ज़्यादा सर्च किया, तो उसके बाद मेरे सामने जो रीज़न आया तो सोचा कि आप लोगों के साथ भी इस रीज़न को शेयर कर लूँ ताकि इन फ्यूचर आप लोगों के साथ भी ऐसी कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए मैं आपको इसका सोल्यूशन तो चलिए मैं आपको इसका सोल्यूशन बताता हूँ। इसका सोल्यूशन क्या है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, Watch our training videos and read all about what we think make a great solution. When you are done, we will ask you about it. तो गाइस इस चीज़ को ध्यान से देखना प्लीज़। अगर आप ये आप लोग भी अगर ये स्टेप कंप्लीट नहीं कर रहे हैं तो आपको भी bartleby की तरफ से जो है वो मेल नहीं आएगा कि आपने ये स्टेप कंप्लीट नहीं किया है। ये स्टेप आपको खुद से ही कंप्लीट करना पड़ेगा। अब जैसे कि यहाँ पे स्टार्ट ट्रेनिंग अभी ग्रीन है, तो यानी कि बट यहाँ पर टिक लग गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ अभी ग्रीन है और यहाँ पे टिक लग गया है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी जो ट्रेनिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है, अभी आपको इसमें ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक वीडियो चलेगी इस टाइप की। जब जैसे ये वीडियो कम, मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ, तो इस टाइप के आपके सामने वीडियो चलेगी, मैंने म्यूट की हुई है। जैसे ये वीडियो पूरी कंप्लीट होती है उसके बाद आपके सामने एक टेस्ट आएगा। तो मैंने भी यही गलती कर दी थी, मैंने इस वीडियो को पूरा नहीं देखा था, मैंने सिर्फ हाफ इसकी वीडियो देखी थी और इस स्टेप को स्किप कर दिया था और बाकी के जो अपने स्टेप्स थे वो मैंने कंप्लीट कर दिए थे। तो मुझे लगा था कि मुझे मेल आ जाएगा, तो काफ़ी टाइम हो गया था मेरे पास मेल नहीं आया था। तो इसकी जो प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन था वो ये सोल्यूशन था कि पहले जो ट्रेनिंग है आपको कंप्लीट करनी है। ट्रेनिंग जैसी ही आप देखो वॉच our training video, जब आप पूरी इनकी ट्रेनिंग वीडियोस देख लेंगे उसके बाद ये लास्ट में आप देख सकते हैं लिखा है we will ask you about it. तो ये उसके बारे में आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे, तब जाके आपकी जो ट्रेनिंग है वो सेशन कंप्लीट होगा। तो उसके बाद आपकी जो एप्लीकेशन होगी वो अंडर रिव्यू जाएगी, उससे पहले जो आपकी एप्लीकेशन है वो अंडर रिव्यू नहीं जाएगी, वो अभी आपके पास में ही रहेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, सोचा आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर कर दूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो ये ट्रेनिंग अपनी कंप्लीट करने का, जब जैसे आप अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट करेंगे बाकी सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद ट्रेनिंग को साथ साथ कंप्लीट कर लेना, तभी आपका जो एप्लीकेशन है वो अंडर रिव्यू जाएगी, तब आपको विद इन अ मंथ इसका रिस्पॉन्स आएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।